इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. डेसवाल यार 125 टैबलेट एक ऐसी दवा है जिसका इस्तेमाल मिर्गी के इलाज के लिए किया जाता है. यह दौरों यानि की फित्स को रोकने और नियंत्र करने में मदद करता है. इसका उप्योग माइग्रेंग की रोक थाम में भी किया जाता है. कभी-कभी इसका इस्तेमाल बाइपोलर डिसॉर्डर के इलाज के लिए भी किया जा सकता है. डेसवाल यार 125 टैबलेट का इस्तेमा अकेले या अन्य दवाओं के साथ में किया जा सकता है. डोज और कितनी बार आपको इसकी जरूरत है यह आपके डौक्टर द्वारा बताए जाएंगे ताकि आपको अपने लक्षनों को नियंत्र करने के लिए सही मात्रा मिल सके. आप इस दवा को खाने के साथ या बिना ख जाती है. भले ही आपको बहतर महसूस हो रहा है. खुराक छूट जाने पर दौरे पर सकते हैं और अगर आप इसे रोक देते हैं तो आपकी स्थिती और भी बिगर सकती है. इसे अचानक कभी नहीं बंद करना चाहिए. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट सिर्दर्द, धुंदली नजर, मिचली आना, उल्टी, चक्कर आना, ठकान और अस्थिर्ता हैं. इन में से अधिकांच गंभीर नहीं हैं. दवा लेते रहें. लेकिन अगर आपको इंसाइड इफेक्ट से परेशानी होती है या ये ठीक नहीं हो रहे हैं, तो डौक्टर से बात करें. हाल अगर आपका मूड अवसाद ग्रस्थ हो जाता है, तो अपने डौक्टर को बताएं. इसका उप्योग करने से पहले, अगर आपको कभी दिल की समस्या, किड्नी या लिवर की बीमारी, पेशाप करने में कठिनाई, अवसाद या आत्महत्या के विचार आएं, तो अपने ड पीने दवाएं इस दवा के असर को प्रभावित कर सकती हैं, और कुछ को एक साथ नहीं लिया जाना चाहिए. इसलिए आप जो भी दवाएं पहले से ले रही हैं, उसके बारे में डौक्टर को बताएं जिससे सुनिश्चित हो सके कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है. अगर आप गर्भवती हैं, तो अपने डौक्टर से पूछे बिना इस दवा को लेना शुरू या बंद न करें. शराब पीने से बचना चाहिए क्योंकि यह कुछ साइड इफेक्ट बढ़ा सकता है और आपके दौरे का जोखिम भी बढ़ा सकता है. शुरू करने से पहले और इसका उप्योग करते समय आप सही खुराक ले रहे हैं. यह सुनिश्चित करने में डौक्टर की मदद करने के लिए आपको अकसर ब्लड टेस्ट की आवश्यक्ता पढ़ सकती है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लग धन्यवाद.